नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से NEET UG के question practice videos में। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन सा मोलस्कन वर्ग है जिसमें नेत्र कशेरुकियों के नेत्र के समान होते हैं? ये रहे चारों ऑप्शंस, ध्यान से देख लीजिएगा बच्चों, और ऑप्शंस के साथ साथ आप क्वेश्चंस भी ध्यान से पढ़ते पढ़िएगा। और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी सिफेलोपोडा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तारामीन संबंधित है। चारों ऑप्शन ध्यान से देख लीजिएगा एक बार। और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए एस्टीराइडिया वर्ग से। अरस्तु की लालटेन निम्न वर्ग में पाई जाती है। चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे दिए हुए हैं, ध्यान से पढ़िएगा बच्चों। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए इकाइनोएडिया। अगले अगला क्वेश्चन है, बाह्य रूप से नर व मादा कॉकरोचों को पहचाना जा सकता है। ये रहे चारों ऑप्शंस आपके सामने, एक बार पढ़ लीजिएगा। And the right answer is नर के गुद शूक से। आगे चलते हैं। कीटों में कायांतरण का नियमन होता है। चारों ऑप्शंस को ध्यान से देखिएगा बच्चों, और जिसे भी राइट आंसर मालूम हो वो मुझे कमेंट सेक्शन में अपने आंसर बता सकता है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी एक्डिसोन के द्वारा। आगे बढ़ते हैं। वह कीट जो बीमारियों का सर्वश्रेष्ठ यांत्रिक वाहक होता है। ध्यान से पढ़िएगा सारे ऑप्शंस को। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी मस्का। निम्न में से कौन इकाइनोडर्मेटा में पाया जाता है? चारों ऑप्शंस थे बच्चों, पढ़ लीजिए एक बार। इसका सही जवाब है क्षरीय समिति। आगे बढ़ते हैं। केचुए में कितनी जोड़ी हृदय होते हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी यानी कि फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, केचुआ अत्यंत लाभदायक होता है क्योंकि? ये रहे चारों ऑप्शंस आपके सामने, पढ़ लीजिए एक बार। इसका सही जवाब इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, वे मिट्टी को पोली बनाते हैं, उसमें अपनी शिप्तियों को छोड़ते हैं व कार्बनिक कचरे को मिट्टी में मिलाते हैं। आगे बढ़ते हैं। फेरिटिमा का रक्त होता है यानी केचुए का रक्त होता है। चारों ऑप्शंस को ध्यान से पढ़िएगा बच्चों। ऑप्शन है डी लाल हीमोग्लोबिन युक्त प्लाज्मा, इसका सही जवाब है। गर्मियों व सर्दियों में मलेरिया पीड़ितों व एनोफिलीज की संख्या कम हो जाती है। नम व गर्म स्थितियों में मलेरिया का पुनः फैलना होता है। अगला क्वेश्चन है आपका ये, ध्यान से देखिएगा इसके चारों ऑप्शंस ये रहे, क्वेश्चन भी पढ़ लीजिएगा बच्चों ध्यान से।
इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मच्छरों में स्पोरोजोइट्स के जीवित रहने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेलपिगियन नलिकाएं होती हैं। चारों ऑप्शन है बच्चों, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ध्यान से एक बार। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, कीटों के उत्सर्जी अंग। आगे बढ़ते हैं। एक कशेरुकी गुण है। चारों ऑप्शन है। सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, पश्चगुद पुच्छ। केचुए के प्रकाशग्राही अंग स्थित होते हैं। अगला सवाल आपका, ध्यान से पढ़िएगा, ऑप्शन ध्यान से देख लीजिए। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, पृष्ठ सतह पर केचुए होते हैं। चारों ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे दिए हुए हैं बच्चों, ध्यान से देखिएगा और फिर अपना आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, लाभदायक होते हैं। नेक्स्ट, रेशम के कीट से रेशम का धागा निम्न अवस्था के दौरान प्राप्त किया जाता है। चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए एक बार। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, प्यूपल अवस्था। Last question of the video, काष्ठ भेदक मोलस्क शिपवार्म है। चारों ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे दिए हुए बच्चे, एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। इसका सही जवाब है option number B, teredo. Thank you so much guys for watching our videos, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।